ऑन कर। Alright, sorry and thank you for याद कराने के लिए कि रिकॉर्डिंग करनी। ठीक है, अब बिलो भी वही है कि हम जो थोड़ा ज़्यादा लोअर लेवल पे जाते हैं, हम जब बिलो की बात करते हैं। अंडर जो होता है ना, अंडर हमारा थोड़ा उस सरफेस के थोड़े करीब करीब वाला नीचे जैसे होता है, जैसे under the chair, under under the bed होता है। अब नेक्स्ट टू जो है वो हम एज आ मतलब उसको बिसाइड की उसकी मीनिंग में लेते हैं। हम नेक्स्ट टू यूज़ करते हैं या बिसाइड यूज़ करते हैं, it's like most probably इनकी सेम मीनिंग है। जब भी कोई चीज़ किसी हम किसी नेक्स्ट टू का मतलब होता है हम किसी चीज़ के रेफरेंस के साथ कोई चीज़ बताते हैं। अगर फॉर एग्जांपल हम जब एड्रेस बताते हैं ना, हम कहते हैं कि our home is next to H B L bank, ठीक है, एच बी एल बैंक के साथ या उसके करीब। तो नेक्स्ट टू हम यूज करते हैं जब हम किसी चीज़ के साथ उसका रेफरेंस बनाने की कोशिश करते हैं, तो फिर हम किसी एक चीज़ का नाम लेके फिर हम दूसरी चीज़ की लोकेशन को बता रहे होते हैं। फिर इन बिटवीन दो चीज़ों के दरमियान, बिहाइंड किसी भी चीज़ की जो हम पोजीशन होते हैं, आ, किसी भी चीज़ के पीछे वाली पोजीशन, जैसे हम कहें कि he is standing behind me, इस तरह से। अंडर वो के जस्ट बिलो अनदर सरफेस, जैसे अभी मैंने आपको बताया कि he is in the under the chair, ये वाली चीज़। So these are are mainly ये हमारे uh, जो है ना वो प्रेपोजिशन ऑफ लोकेशन लोकेशन है। अब इस आप प्रेपोजिशन ऑफ लोकेशन ले लें, आप प्रेपोजिशन ऑफ टाइम ले लें, आप प्रेपोजिशन ऑफ डायरेक्शन ले लें, इनमें बहुत सी चीज़ें जो है ना, बहुत से प्रेपोजिशन सिर्फ जो है ना वो बार बार यूज़ हुए हैं, जैसे इन एट हो गया, जैसे बिलो, अबव, ये चीज़ें आपने देखी होगी कि हम पहले दिन से इसको बार बार रिवाइज कर रहे हैं। और ये रिवाइज करने का जस्ट ये सिर्फ मकसद ये था कि हम जस्ट मैं आपको जस्ट ये बताना चाह रही थी कि लाइक आप बाद में ये ये ना कहें कि ये तो हमने सिर्फ टाइम के लिए पढ़ा था, ये तो, या फिर ये तो हमने सिर्फ लोकेशन के लिए पढ़ा था। सो, आप सिर्फ उन चीज़ों के बेसिक रूल्स अपने जहन में रखें, so you will be like बड़ा आपको आसानी हो जाएगी आपको प्रीपोजिशन पुट करने के लिए।
मैम स्क्रीन शो नहीं हो रही।
अब मैं आपके साथ एक लिंक शेयर करूंगी, uh, मैं यहाँ पे सिर्फ आपको शो करवा देती हूँ, या आप खुद से uh, इसको देख लीजिएगा। ये ये लिंक मैं आपके साथ शेयर करूंगी।
मैम स्क्रीन शो नहीं हो रही।
इस लिंक में ना मतलब लाइक जस्ट आपको लोकेशंस की मतलब वो बताई हुई है, जैसे एड जो है वो specific location, addresses, companies, stores, इस तरह की, मतलब ये आपको जैसे कीवर्ड्स में भी बता रहा है कि हम इन, एट, ऑन, ये, ये हम किस जगहों पे यूज करते हैं। सो जस्ट it's like एक एक आपको ना एक आइडिया हो जाएगा। जस्ट आप इसको एक दफ़ा इस वेबसाइट से गो थ्रू करेंगे ना तो आपको एक एक जहन में आपका एक आइडिया बन जाएगा, अच्छा इन, एट, ऑन या फिर ये जो दूसरे प्रेपोजिशंस हैं हम कौन कौन सी जगहों पे, जैसे माउंटेन्स हैं, इन सब में हम कौन कौन से प्रेपोजिशन यूज़ कर सकते हैं। So I will send this link to you, आप लोग इसको जो है ना वो गो थ्रू कर लीजिएगा।
Ma'am.
Ma'am under में ऐसा हो सकता है you hello.
जी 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 बोलो बच्चे।
मैम मैं ये कह रही हूँ कि अंडर में हम ऐसे यूज कर सकते हैं, you are under twenty.
I lost your voice Sanjana, but I मैं मुझे आइडिया हुआ कि आप क्या पूछ रहे हो, कि आप आप ये कुछ पूछ रहे थे ना कि I am under twenty five, इस तरह ही कुछ पूछ रहे हो ना?
हाँ। Yes ma'am.
हाँ बच्चे, हम यूज़ कर सकते हैं। हमने आ, हमने कल जो है कल हाँ कल ही हमने डिस्कस किया था ना कि कुछ ऐसी सिचुएशंस हैं जैसे हमने रैंक्स के साथ कंपेयर कंपैरिजन किया था कि इसका रैंक इससे बड़ा है, ये वाली एग्जांपल्स हमने की थी ना, तो this will come under this example.
हम्म।
अब जैसे अभी अभी मैंने आ, आ, बोला कि this comes under this example, मतलब ये इस एग्जांपल के मतलब अं, अं, अंदर आ रहा है, अंडर।
अच्छा।
सो, हम इस तरह से भी जो है ना वो प्रेपोजिशंस को यूज़ कर सकते हैं। ये हमने कल आ, देखा था और मैंने कल वाली वेबसाइट्स की जो लिंक्स थी ना वो आपके साथ शेयर कर ली थी, आप एक दफ़ा उसको जाके देख लोगे तो आपका ये क्वेश्चन भी रिस्पॉन्ड हो जाएगा। अच्छा, और किसी को कोई क्वेश्चन है या फिर हम आगे चलें?
Ma'am. Yes ma'am. Ma'am ma'am आपने बोला कि हम जो इन है ना कि वो हम मतलब किसी बाउंड्री में अगर कोई चीज हो उसके लिए यूज करते हैं,
हम्म हम्म
लेकिन मैम इस सेंटेंस में तो मतलब यूज हो रहा है कि जैसे बर्ड मतलब fly in the sky. Ma'am इधर इन the sky हो रहा है ना, तो स्काई कौन सा कोई बाउंड्री है?
हाँ तो
तो मैम इधर भी तो इन यूज हो रहा है ना, तो वो कैसे?
दुनिया की भी एक बाउंड्री होगी ना, तो हम उस हिसाब से भी यूज कर सकते हैं। सी मेरा मतलब जस्ट ये था कि लाइक इन का मतलब जैसे हम उर्दू में बोलते हैं ना अंदर, जैसे ग्लास के अंदर पानी है, वो रूम के अंदर है, वो कार के अंदर है, वो डब्बे के अंदर बॉल है, तो इस इस सेंस में जो है ना हम उसको जो है ना वो यूज कर रहे हैं।
अच्छा, बिसाइड्स की example, he is sitting beside me, हम ये बोल सकते हैं कि मेरे साथ ये चीज़ पड़ी है, बैठा है, बैठी है।
Besides ma'am, different.
आ, मे, मेरा घर जो है वो आ, आ, जो है ना वो आ, आ, दाऊद यूनिवर्सिटी के साथ है, बिसाइड्स दाऊद यूनिवर्सिटी। सो इस तरह के आप जो है ना बिसाइड या नेक्स्ट टू या फिर बिसाइड आप इस तरह से यूज़ कर सकते हो।
Besides means
besides आप ये जो लिख रहे हो ना कि I I like writing besides reading या फिर I like writing इन, तो ये जो है ना हम कंपैरिजन के उसमें यूज़ करते हैं। ये फिर अगेन आ जाता है कि लाइक आपकी इंग्लिश कितनी वो आप वो कितना उसमें एडवांस लेवल पे जा रहे हो। हम टू और फॉर को भी हम कंपैरिजन के उसमें यूज़ करते हैं, जैसे आपने बिसाइड यूज़ किया ना, ऐसे हम जो है ना वो टू भी यूज़ करते हैं। I prefer writing to reading. तो ये जो चीज़ें हैं ना ये फिर अगेन थोड़ी वो आ, उसमें आ जाएंगी। तो आप बहुत सारी चीज़ें होती है। अब हम कंपैरिजन के वर्ड के लिए ना जो हम कंपैरिजन करते हैं, अब देखो यहाँ पे आपने जैसे लिखा है ना I like writing besides reading, तो you are comparing two skills कि आप जो है ना वो राइटिंग को ज़्यादा पसंद करते हो as compare to reading. So आप एज कम्पेयर टू यूज़ करो, टू का खाली वर्ड यूज़ करो, बिसाइड्स यूज़ करो, इंस्टेड यूज़ करो। So there are multiple words. फिर ये जो है ना फिर वो अलग डिबेट हमारी हो जाएगी and it will be like in more advance level. ठीक है, तो let's go to our preposition. हम अभी कंपाउंड प्रीपोजिशंस वगैरह को सिर्फ एक दफ़ा थोड़ा सा वो करेंगे। सो, सबको मेरी स्क्रीन शो हो रही है ना? प्लीज़ कोई reaction they.
Yes ma'am.
Okay, thank you. So so, uh, मैंने ये भी कुछ लिंक्स निकाली हैं, इस, uh, इसमें कुछ वीडियोस वगैरह हैं, I will share that with you as well. अच्छा, अब हमारे पास कंपाउंड प्रीपोजिशन आ जाते हैं, फ्रेजल प्रीपोजिशन आ जाते हैं और डबल प्रीपोजिशंस आ जाते हैं। अगेन मेन प्रीपोजिशंस हमारे वही हैं जो हमने डिस्कस किए हैं। ठीक है, अब ये जो है ना इनकी uh, मतलब आप यूँ समझ लें एडिशन है, या फिर हम जैसे कहते हैं ना कि फ्रेजेस हैं, फ्रेजेस प्रीपोजिशंस हैं जो कि अब हम यूज़ करते हैं। सो, uh, Let's see कि ये क्या होते हैं कि एक तो यही सिंपल के कंपाउंड प्रेपोजिशन वो प्रेपोजिशन होते हैं जो कि दो या तीन जो प्रेपोजिशन मिलके जो है ना वो बनाते हैं। सो, हम जैसे कहते हैं ना compound is the like complex state, इस तरह वाली बात है कि हम दो या तीन चीज़ों को जब मिलाते हैं तो it it become compound. और जो डबल होता है, डबल के लिए हम सिर्फ दो प्रेपोजिशंस को साथ मिलाते हैं तो उसको हम डबल कहते हैं। कंपाउंड में दो या दो से ज़्यादा जब कंपाउंड बनाते हैं तो प्रेपोजिशंस को हम जब मिला के यूज़ करते हैं तो we we call that compound preposition. अच्छा, मोस्टली जो है ना कंपाउंड प्रेपोजिशन जो है ना नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव या एडवर्ब के पहले लगता है सेंटेंस में। अब इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, बट मोस्टली जो है ना ये देखा गया है कि नाउन जो कंपाउंड प्रेपोजिशन है वो आपके नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव और एडवर्ब से पहले लगेगा। बट मे बी आप कोई ऐसे सेंटेंस से गुजरो जहाँ पे ये थोड़ा बाद में भी लगा हो, बट मोस्टली ये जो है ना एडजेक्टिव, नाउन, प्रोनाउन और एडवर्ब से पहले लगता है। एंड I hope कि आपको ये पता होगा कि नाउन क्या होता है, प्रोनाउन क्या होता है, एडजेक्टिव क्या होता है और एडवर्ब क्या होता है। ठीक है, तो अब हमारे पास एग्जाम्पल्स क्या आ जाती हैं इसकी। एग्जाम्पल्स uh, हमारे पास कंपाउंड की है as of, next to, on the account of, apart from, but but for, close to, depending on, due to, in between, in case of. These are the some examples of compound uh, prepositions. अब इसकी कुछ यूज uh, है, जैसे है in front of. In front of हम कोई भी ऐसी चीज़ के लिए यूज़ करेंगे जो कि जब हम ये बताना चाह रहे होंगे कि फलां चीज़ जो है ना वो फलां चीज़ के सामने है। ठीक है, जैसे यहाँ पे एग्जांपल है, he parked his car, his car is parked in front of my house. उसकी कार मेरे घर के सामने खड़ी है। या फिर मैं बोलूँ कि he in front of me he is standing, या in front of me this thing is, he was dancing in front of many people, जैसे हम बोलते हैं। तो लोगों के सामने, मतलब हम जब भी कोई ऐसा मतलब दिखाना सेंटेंस में यूज करना चाह रहे होते हैं जिसमें हम बताते हैं कि this is this thing is happening in front of, like इन सब लोगों के सामने है या फिर हो रही है। So in that sense we are using in front of. So let me see the messages. अच्छा, ये पहले वाली डिस्कशन, it's okay. फिर है हमारे पास एज ऑफ।
As of जो है ना, हम थोड़ा कंडीशनल, जैसे हम समझ लें कि हम कंडीशनल में यूज़ करते हैं कि जैसे अब मैं यहाँ नहीं रुकूंगी, जैसे यहाँ पे यूज़ किया ना, I can't stay here as of now. So ये इतना ज़्यादा जो है ना हम बेसिक इंग्लिश में यूज़ नहीं करते। बाकी जैसे क्लोज टू है, क्लोज टू हमारे इसमें यूज़ होता है कि जैसे Joseph was never close to his parents, कि वो अपने पेरेंट्स के कभी भी करीब नहीं था।
Ma'am ma'am as of
एक क्लोज टू जो है वो नेक्स्ट टू या नियर टू के उसमें भी यूज़ होता है। जैसे हम कहते हैं ना कि this thing, जैसे भी मैंने आपको बताया कि जब हम किसी चीज़ को सिंबलाइज करके दूसरी चीज़ का ही लोकेशन बताते हैं तो क्लोज टू उसको भी उस उस सेंस में भी यूज़ होता है। एक क्लोज टू फिर हम आ, मतलब करते हैं कि आ, कौन किससे कितना क्लोज है। अगेन मीनिंग वही है, बट लाइक हमने ऑब्जेक्ट चेंज कर दिए। वहाँ पे हम क्या कर रहे थे, हम ऑब्जेक्ट जो है किसी भी नॉन लिविंग थिंग्स से जैसे लोकेशंस को यूज़ कर रहे थे, और अब यहाँ पे हम uh, जो है ना लिविंग थिंग्स के लिए बात कर रहे हैं। अब due to, like due to हम यूज़ करते हैं जब किसी चीज़ का हम वो दिखा रहे होते हैं, इफेक्ट्स दिखा रहे होते हैं कि the match was delayed due to rain, rain बारिश की वजह से मैच डिले हो गया। So we are telling about the consequences of something, किसी भी चीज़ के जो नताइज हैं या फिर हम कहते हैं कि उसके जो इफ़ेक्ट्स हैं उसकी वजह से हम ड्यू टू यूज़ करते हैं कि I am not coming due to due to my health issues, या फिर कुछ भी इस तरह से हम ड्यू टू का यूज़ कर रहे हैं। नेक्स्ट टू हमने हमने पढ़ा है, अभी हमने डिस्कस किया है, the doctor is sitting next to me for an hour. On the top of, किसी भी चीज़ के ऊपर, जैसे on the top of list, about, she talks about her father, inside किसी भी चीज़ के अंदर, there is nothing left inside the container, in the container और इनसाइड the container. और फिर हमारे पास फ्रेजल प्रीपोजिशंस आ जाते हैं, ठीक है। फ्रेजल प्रीपोजिशंस हमारे पास आ, जो आते हैं वो है, आते हैं on the behalf of, on the account of, in spite of, to the effect, on the time, at time, before, on the floor. Again ये phrasal preposition, compound preposition, double prepositions में भी ना आप थोड़ा मिक्सचर देखेंगे कि वो चीज़ें जो है ना इधर उधर यूज़ होती हैं, जैसे हमने अभी प्रीपोजिशन ऑफ टाइम, लोकेशन और उसमें भी देखा था, ठीक है। तो इसका यही है कि अगेन वो जो इन फ्रंट ऑफ हमने पढ़ा, इन स्पाइट ऑफ हम जो कंपैरिजन के लिए यूज़ करते हैं, she made pizzas in spite of making burgers.
इन स्पाइट ऑफ हम मोस्टली कंपैरिजंस के लिए यूज़ करते हैं कि जैसे आपने सेंटेंस लिखा था ना, I like reading, sorry I like writing in spite of reading. So हम कोई भी कंपैरिजन के लिए आप इन स्पाइट ऑफ यूज़ करें, बिसाइड यूज़ करें, या फिर आप टू यूज़ करें, डिफरेंट अब वर्ड्स होते हैं। As for him, he knows everything about astrology. Tomorrow is your holiday on behalf of Christmas. Christmas की वजह से आपकी uh, जो है ना सुबह छुट्टी है क्रिसमस की वजह से। Because of again वही रीजंस, वही सब चीज़ें हम यूज़ करते हैं। फिर हमारे पास डबल प्रीपोजिशंस, अगेन वही outside of, up to, upon, up और ऑन को मिला के upon.
Ma'am
So
ma'am in spite of की मीनिंग क्या होगी?
क्या आ, क्या कह रहे हैं आप, क्वेश्चन रिपीट करें।
मैम इसमें जो टू में इन स्पाइट ऑफ है, इसकी मीनिंग क्या होगी?
इन स्पाइट ऑफ बच्चे हम यूज़ करते हैं इस चीज़ के बगैर, मतलब सॉरी इस चीज़ की जगह हम कह सकते हैं। अब मुझे एग्जैक्ट उर्दू में नहीं बताना आ रहा, बट मतलब कि हम के जैसे कंपैरिजन शो करते हैं ना कि इसके मतलब जैसे उसने पिज्जा बनाए बर्गर बनाने के बजाय।
Instead of.
अब मैं बोलूं कि I am taking Pepsi in spite of taking water, लेना तो पानी चाहिए था पर मैं uh, जो है ना वो पेप्सी ले रही हूँ। मतलब there is two options and I am picking one, like a kind of comparison. मतलब पेप्सी और उसका कंपैरिजन आप यूँ समझ लें, या जैसे उसको बनाना मतलब आ, उसको बनाना चाहिए था बर्गर्स पर उसने क्या बनाया, पिज्जा।
मैम।
अब बोलूं कि मैं आ, आ, मुझे इंग्लिश पढ़ानी है, आ, मुझे आ, पढ़ानी जो इंग्लिश है पर मैं बोलूं कि मैथ्स पढ़ा, मतलब she is teaching maths in spite of teaching English, मतलब उसको पढ़ानी इंग्लिश चाहिए थी but she is teaching maths.
Ma'am
Ji ji
ma'am देखिए, इन स्पाइट ऑफ और इंस्टेड ऑफ, इन दोनों की मीनिंग एक ही होती है। तो अगर दोनों मतलब किसी सेंटेंस पे इन स्पाइट ऑफ भी आ रहा है, जैसे यहाँ पे बात कर रहे हैं कि she made pizzas in spite of making burger, she made pizzas instead of making burgers, तो कि चार ऑप्शंस में से हमारे पास दो ऑप्शन ये आ रहे हैं और दो चेंज आ रहे हैं, तो हम इन स्पाइट ऑफ लगाएंगे कि इंस्टेड ऑफ लगाएंगे, क्योंकि दोनों की मीनिंग तो ऑलमोस्ट सिमिलर ही है।
हाँ, मुझे लगता है कि दोनों की मीनिंग सेम है, और लाइक अगर सेम मीनिंग है तो फिर ऑप्शंस ऐसे आपके पास क्यों आएंगे?
अगर आ जाए, मैं पॉसिबिलिटी की बात कर रही हूँ ना, क्योंकि दोनों ही हैं तो मुझे ये आ, हम एक दूसरे के कर सकते हैं कि हम इंस्पाइट की जगह इंस्टेड लगा लें, इंस्टेड की जगह इंस्पाइट लगा लें, कोई मतलब वो तो हार्ड एंड फास्ट रूल तो नहीं है ना इसमें, मैं ये पूछना चाह रही हूँ।
नहीं नहीं, इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है।
ठीक है बस।
ठीक है, हम फिर मेन हम आते हैं टू और फॉर के uh, जो है ना इसके ऊपर, यूज़ के ऊपर, कि टू और फॉर का जो प्रीपोजिशंस में हम टू और फॉर यूज़ करते हैं तो इसका क्या डिफरेंस है। ठीक है, अब एक सेंटेंस है I am studying for improving my English और I am studying to improve my English. अब आप बताएं कि इन दोनों में से करेक्ट कौन सा होगा,
टू वाला, I am studying to improve my English.
Reason क्या है?
मैडम टू I to.
हाँ, मतलब अगर आप लोग टू वाला सेंटेंस सेलेक्ट कर रहे हैं तो just I am asking for the reason कि टू क्यों सही है और फॉर क्यों सही नहीं है।
ji ma'am.
Infinite.
Ma'am ma'am I think जो हम टू यूज करते हैं ना, वो to express any reason. Ma'am, am I audible?
अच्छा, तो आप कह रहे हैं कि हम टू इसलिए यूज कर रहे हैं कि हम टू यूज करते हैं to express reasons.
Reasons.
Okay, और कोई?
मैम मुझे भी यही लग रहा है कि रीजन को स्पेसिफाई करने के लिए हम टू लगाते हैं।
All right, this is one of the reason <laughs> of using to. So अगर हम uh, इसका गलत, वाकई इसका करेक्ट जो है वो uh, जो है यही होगा कि I am studying to improve my English. So we use, जब भी हम कोई रीजन शो करते हैं so we use to for that. अब ये होता है कि हम फॉर जब यूज करते हैं ना, कि जब हम जो है ना पर्पस दोनों से दिखा सकते हैं, फॉर से भी दिखा सकते हैं, टू से भी दिखा सकते हैं, पर हम जो है ना फॉर तब यूज करते हैं जब वो जो पर्पस है ना वो किसी नाउन के साथ हो। अब देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जेरंड यूज हुआ हुआ है। जेरंड हम किसे कहते हैं? मोस्टली I N G वाला फॉर्म जो है ना, ठीक है। अब यहाँ पे अगर तो यहाँ पे नाउन होता स्टडिंग की जगह पे, so we can use for to show the purpose, ठीक है। बट अभी ये आ, अब ये फॉलो किससे कर रहा है, I am studying. अभी ये फॉर जो इन्होंने लगाया है किसके साथ लगाया है, जेरंड के साथ लगाया है। So we can't use for with gerund to show the purpose. अगर हम पर्पस शो कर रहे हैं, अब जैसे यहाँ पे पर्पस शो हो रहा है ना कि I am studying to improve my English, मैं पढ़ रही हूँ, मकसद क्या है, पर्पस क्या है, रीजन क्या है, इंग्लिश को इम्प्रूव करना। तो चूंकि यहाँ पे जेरंड लगा हुआ है, that's why we are using to to show the purpose. But अगर यहाँ पे नाउन होता ना और नाउन के साथ ही हमने फॉर यूज किया होता तो यहाँ पे फॉर ठीक था। तो मकसद ये है कि हम फॉर से भी पर्पस दिखाते हैं, हम टू से भी पर्पस दिखाते हैं। बट अगर फॉर हम तब यूज करते हैं टू शो, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है ना, for is use to talk about purpose when it is followed by a noun. अगर वो अगर नाउन के साथ, अब यहाँ पे स्टडिंग की जगह कोई नॉन नाउन लिखा होता तो हम फॉर यूज करके उसका पर्पस शो कर देते, बट यहाँ पे जेरंड लिखा हुआ है तो हम टू लिख रहे हैं, टू लिख के हम उस चीज का पर्पस शो कर रहे हैं। So that's the difference. हम टू और फॉर दोनों को पर्पस के लिए यूज करते हैं, बट डिफरेंस ये है कि हम आ, अगर वो फॉलोड करता है किसी नाउन के साथ तो for is good to go in a sentence, but if it is followed by a gerund then we we can't use for, we will use to in that sentence. Let's see, इसके और भी थोड़े टू और फॉर के डिफरेंसेस आते हैं पर्पस के अलावा भी। Let's see कि हम फॉर कहाँ यूज करते हैं और टू कहाँ यूज करते हैं। हम टू जो है ना इन सिचुएशंस में यूज करते हैं। कौन सी सिचुएशन में? अगर हम किसी की डेस्टिनेशन की बात कर रहे होते हैं। सो, जैसे we are going to Paris, so Paris is our destination. वो कहते हैं ना सफर खत्म होता है तो हमें एक मंजिल होती है हमारी, चाहे हम वो एक आपका एक अल्टीमेट पर्पस हो लाइफ का, अल्टीमेट आपका वो डेस्टिनेशन होती है जो आपकी लाइक होता है ना आपकी गोल्स मिशन विजन में होती है, और एक डेस्टिनेशन होती है आप किसी भी सफर के बाद जाके आप अपनी डेस्टिनेशन पे पहुंचो। So we use to to show destinations. हम टाइम uh, जब बताते हैं ना कि what it is, जैसे हम टाइम बताते हैं it's quarter to nine, it's quarter to ten, so in that situation we also use to. उसके अलावा हम डिस्टेंस को शो करने के लिए भी जो है ना वो टू यूज करते हैं। जैसे it's about ten miles from my house to the university, मतलब दस किलोमीटर का फासला है मेरे घर और यूनिवर्सिटी के दरमियान। सो, अब इसमें मैं क्या कर रही हूँ, अपने घर और यूनिवर्सिटी के बीच का डिस्टेंस आपको बता रही हूँ। कंपेयरिंग, जैसे मैंने आपको कहा था ना कि आप वहाँ पे क्या यूज कर रहे थे, बिसाइड यूज कर रहे थे, इसलिए I prefer sleeping to working, मुझे सोना ज्यादा पसंद है एज कम्पेयर टू काम करना। तो टू जो है वो हम कंपैरिजन में भी यूज करते हैं।
गिविंग, अगर आप कोई चीज़ दे रहे हो, I give the book to my sister, आपने किस किसको वो चीज़ दी, तो उसको शो करने के लिए you use to. अगर हम कोई मोटिव या कोई रीज़न हम बता रहे हैं, वही जो हमारा रीज़न कह लें या हम अपना पर्पस कह लें, पर वो जो हो इन्फिनेटिव हो। जैसे इन्फिनेटिव मतलब किसी भी जेरेंड के बाद हो, लाइक नाउन के बाद हम मोस्टली जो है ना वो फॉर लगाते हैं। I came here to see you, मैं यहाँ आई आपको देखने के लिए। So I am telling the purpose या मोटिव या रीजन। Uh, अब फॉर हम किस सिचुएशन में uh, करते हैं, जब भी हम कोई चीज़ करते हैं किसी चीज़ की हेल्प करने, किसी की हेल्प करने के लिए। Could you carry these books for me, क्या आप ये बुक्स उठा सकते हो मेरे लिए? या फिर हम कहेंगे can you bring water for me, can you do can you do a favour to me भी होता है। या फिर हम कहते हैं कि can you do this for me, इस तरह के सेंटेंसेस में। फिर अगेन मोटिव वन रीजन, अब क्या है, नाउन के साथ है। Let's go for a drink, see noun के साथ जब हम मोटिव या रीजन लेकर आ रहे हैं तो हम फॉर यूज कर रहे हैं। अगर कोई फंक्शन है विद वर्ब, जैसे I wear this glasses for reading, अगर वर्ब के साथ I N G का फॉर्म लग रहा है, जैसे अब यहाँ पे read verb plus I N G, तो फंक्शन क्या है कि फंक मैं ये ग्लासेस पहनती हूँ, अगर हमने फंक्शन शो करवाना है और वो फंक्शन किस चीज़ में है, वो फंक्शन जो है आ, वो आ रहा है वर्ब और I N G की फॉर्म में। अब देखो रीडिंग is a function और read form of verb plus I N G लग रहा है, तो अगर कोई भी फंक्शन आ रहा है और I N G की फॉर्म में आ रहा है तो what we use, we use for for that. अब बेनिफिट्स के लिए भी हम अगर किसी भी चीज़ के बेनिफिट्स बताते हैं तो उसके लिए भी हम फॉर यूज करते हैं। जैसे yogurt is good for your digestion, period of time we lived here for two years, schedule I made an appointment for my third, और agree with, if you agree with someone or something or some statement, are you for or against the development of nuclear weapons. अब वो यहाँ पे इंस्टेड ऑफ राइटिंग एग्री लिखने के बजाय, एग्री विद लिखने के बजाय इधर क्या यूज किया गया है, फॉर, और कह रहे हैं कि are you for or against the development of nuclear weapon, मतलब आप इस हक में हो या आप इसके अगेंस्ट हो कि न्यूक्लियर वेपन्स जो है ना वो बनने चाहिए। <clears throat> अब अगेन वही बात जो हम पर्पस की बात हमने बिल्कुल स्टार्ट नहीं की थी कि बोथ जो फॉर और टू है वो दोनों यूज होते हैं। हम जब भी कोई किसी भी बंदे का किसी भी चीज़ का पर्पस शो करते हैं इन डूइंग समथिंग, मतलब किसी भी चीज़ का कोई पर्पस हम शो करते हैं तो हम उसके लिए फॉर और यूज कर टू यूज करते हैं। बट क्या है, स्ट्रक्चर का डिफरेंट। अब देखें कितने मजे का डिफरेंस है। अब एक एक में हम यूज कर रहे हैं फॉर और एक में हम यूज कर रहे हैं टू, और आप देखें मीनिंग कितनी चेंज हो रही है। <clears throat> We stopped at the pub for a drink, ठीक है। अब इसका क्या मतलब होगा कि हम एक पब पे रुके एक ड्रिंक के लिए। अब क्या है यहाँ पे, क्या है, we stopped at the pub to drink, for a drink and to drink. अब यहाँ पे टू जो है क्या है कि हम पीने के लिए रुके और हम एक ड्रिंक के लिए रुके। सो, पीना यहाँ पे फंक्शन है और यहाँ पे क्या दे रहा है आपके पास एज अ नाउन या प्रोनाउन, आप इसको समझ लें कि वहाँ पे आपके पास ऐसा हो रहा है।
कि हम ड्रिंक लेने के लिए रुके।
तो इन दोनों के स्ट्रक्चर में सब डिफरेंट है, तो इसलिए हम टू और फॉर का जो है ना वो स्लाइटली जो है ना हम वो डिफरेंट उसको देख रहे हैं। जैसे I went to London for a conference, मैं लंदन एक कॉन्फ्रेंस के लिए गया। I went to London to attend a conference. यहाँ पे हम एक एक किस्म का मतलब जैसे पीना it's it's a function, और अटेंड अ कॉन्फ्रेंस मतलब कॉन्फ्रेंस को अटेंड करना it's again a function, but for a conference it's it's like a noun. I am studying English for university या फिर फॉर my job. अब दूसरा है टू यूज करें, I am studying English to get into the university और to improve my English to get a job. मतलब I am studying English to improve my studying English to improve my English या I am studying English to get a job. और ऊपर वाले में क्या था, I am studying English for my job और for my university. So again ये uh, इसका थोड़ा सा और जो है ना वो फंक्शंस को uh, जो है ना वो डिटेल में uh, जैसे किया हुआ है कि what is function of this thing. जैसे toothbrush is for brushing your teeth, for your teeth, और या फिर हम बोलेंगे पैसिव वॉइस में अगर उसको हम उसी को करेंगे तो हम कर, क्या कर रहे हैं, toothbrush is used to brush your teeth, brush our teeth. ठीक है, यहाँ पे uh, जो है वो थो, थोड़ा सा स्लाइटली सा डिफरेंस आ रहा है और बस आपने वो मेन चीज़ जो है ना वो जहन में रखनी है। तो यहाँ तक अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप उस उसको पूछें।
कोई क्वेश्चन है आप लोगों का?
जी ma'am.
Hello
Hello ma'am, question है एक।
जी जी पूछें।
Ma'am, in front of phrase तो प्रीपोजिशन में भी यूज होता है और कंपाउंड प्रीपोजिशन में भी यूज होता है, इसमें डिफरेंस क्या है?
In front of
ji ma'am, in front of phrase preposition में भी यूज होता है और कंपाउंड प्रीपोजिशन में भी यूज होता है, तो इसमें डिफरेंस क्या है?
बच्चे पहले तो मुझे ये नहीं समझ में आ रही, प्रेपोजिशन में भी यूज होता है और कंपाउंड प्रेपोजिशन में भी यूज होता है। प्रेपोजिशन ही कंपाउंड प्रेपोजिशन है ना, नाम तो उसका एक ही है, प्रेपोजिशन प्रेपोजिशन है। अगर आप वो पूछोगे प्रेपोजिशन में भी यूज होता है और आर्टिकल में भी यूज होता है तो डिफरेंस समझ में आ रहा है।
नो मैम, फ्रेज प्रीपोजिशन और कंपाउंड प्रीपोजिशन।
अच्छा, फ्रेजल प्रेपोजिशन और कंपाउंड प्रेपोजिशन में
जी मैम।
सिंपल अगर आप इसको समझे ना तो इसका मतलब है कॉन्सेप्ट एक ही है। जैसे इन या ऑन या एट जो है वो टाइम में भी यूज हो रहा था और लोकेशन में भी यूज हो रहा था। सिमिलर इसमें बहुत सारी चीजें जो है ना वो रिवाइज हो रही हैं। सो I don't think कि मतलब इसकी मतलब कोई स्पेसिफिक कोई चीज होगी, बट अगर हुई तो like I will told you.
मैम Ma'am अगर ये मतलब कहीं पे आ आ गया तो हमें कैसे पता चलेगा कि ये फ्रेज प्रीपोजिशन हो गया या फिर कंपाउंड?
तो बच्चे आपसे टेस्ट में ये थोड़ी पूछेंगे कि फ्रेज प्रीपोजिशन है या compound, but let me check. अच्छा, आप लोगों ने ऐसे कोई क्वेश्चंस देखे हैं अभी, जैसे आप लोग टेस्ट की तैयारी वगैरह कर रहे हो, अ, जैसे आप लोग I I am sure कि आप लोग कोई एप्टीट्यूड बुक या कोई मॉक टेस्ट वगैरह देख रहे हो, तो आपने उसमें उसमें कोई ऐसे क्वेश्चंस देखे हैं?
No ma'am,
क्योंकि अगर मेरी नॉलेज में ऐसे क्वेश्चंस नहीं है, बट let me know कि अगर ऐसे क्वेश्चंस आते हैं so that I can teach you accordingly.
no ma'am, उससे No ma'am, उसमें बस ये है कि उसमें ये कह रहे हैं कि आपने इसमें प्रीपोजिशन पुट करना है, वो आपसे ये नहीं पूछ रहा कि इसमें अगर आएगा तो सिंपल प्रीपोजिशन आएगा, कंपाउंड आएगा या फ्रेजल आएगा। बस वो ये कह रहे हैं कि पुट प्रीपोजिशन, अप्रोप्रिएट प्रीपोजिशन बस पुट कर दें। जो भी सैंपल पेपर्स हैं, मॉक टेस्ट हैं या aptitude.
हाँ, यही यही रीज़न है क्योंकि when I was designing this course, so मैंने टेस्ट के कुछ स्पेसिफिक पैटर्न्स देखे थे जो कि स्पेसिफिक होते हैं। सो, उसमें भी uh, मतलब मुझे ये नहीं मैंने कहीं देखा, क्योंकि प्रेपोजिशन आप देखेंगे बहुत ज़्यादा मिक्स हो रहे हैं।
Yes ma'am.
आप एक Preposition इस जगह पे देखेंगे तो उसका नाम अलग दे के वो दिया हो, अलग से दिया होगा।
Yes ma'am.
और अब तो ग्रामर में मतलब अगर हम बिल्कुल ट्रेडिशनल वाली ग्रामर उठाएं तो उसमें तो अब इतनी सारी एक एक चीजों के, जैसे जेरेंड है, मतलब फोर्थ फॉर्म ऑफ वर्ब है, मतलब हर चीज का ना एक स्पेसिफिक नाम दे, दे के ना मुझे ऐसा लगता है जैसे उसको और कॉम्प्लेक्स बना दिया गया है। बाकी बेसिक रूल सबकी एक ही हैं जो कि अभी मॉडर्न इंग्लिश में भी, मॉडर्न ग्रामर में भी यूज होते हैं। और I have seen multiple times, मतलब जब मैं टेस्ट दे रही थी उस टाइम भी, भी और जब मैं आप लोगों के लिए प्रिपेयर कर रही थी, मैंने ये देखा था कि टेस्ट में ना बिल्कुल बेसिक आता है। मतलब अगर आपको टेंसेस की बेसिक नॉलेज है, लाइक वो जो होता है ना कि बस आ, इतनी आपके पास नॉलेज हो कि like you can speak, you can write English, then you are good to go with the test. Basic आपको रूल्स याद होने चाहिए और वो वो डिपेंड करता है कि आपकी बेसिक जो इंग्लिश है ना, you don't go with the गुलाबी इंग्लिश, लाइक उसमें आपकी प्रोनाउंसिएशन चेंज है या मतलब ये वाली चीज़ें। अगर आपकी basic English, basic rules, basic conceptions आप कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर है ना ग्रामर के, इंग्लिश के, तो you can attempt any test. Believe me, आपको पता नहीं यकीन आएगा या नहीं आएगा, I have learned grammar to teach you. I have never learned grammar earlier in my life. I appeared in I B A test and I qualified that with the very good marks. जब मेरा I B A में डायरेक्ट टेस्ट हुआ था, I was on the <laughs> top of the list, पता नहीं कैसे, और मैंने सिर्फ तीन दिन तैयारी की थी and I I I clarified Aga Khan test as well, और वो टेस्ट थोड़ा डिफिकल्ट था, but I got uh, I cleared that test with a very good marks that I get a scholarship here in Aga Khan. So that's because के I never learned के मतलब मैंने ये phrasal uh, preposition के नाम, compound के नाम, this all I heard and learned only to teach you guys. So that's why sometimes like uh, I just get confused when you ask like very traditional questions, because I don't uh, I have never learned these things, but I have observed and experienced कि अगर आपकी basic English की चीजें ठीक है ना, if you know कि this is the preposition and you can put that in that situation और sentence में क्या चीज़ कैसे सही सही लगेगी, you you have basic knowledge of articles, you have basic tenses का आपका अच्छा खासा knowledge है, you can clarify any test. और English का portion you can clarify in any test, not here in I B A but in other test as well. But the thing is कि like I always say you कि like do read, जितना ज़्यादा हो सके आप उसको पढ़ें, उसको लाइक uh, uh, कोशिश करें कि like you have multiple concepts और आपको हर चीज़ का जितना ज़्यादा पता होगा you will have better advantages of that. But please don't confuse yourself with this के मतलब why this is here और this is here, go with that. But अभी आपके टेस्ट में बहुत कम दिन रह गए हैं, so don't confuse yourself with this things. But generally आप अपने reading comprehension की बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करें, बेसिक चीज़ें जो हैं, जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं उसको क्लैरिफाई करने की कोशिश करें।
बाकी everyone has his or her own way to study. कुछ लोग किस तरह से पढ़ते हैं और कुछ लोग किस तरह से पढ़ते हैं और वो फिर उसी तरीके से कामयाब होते हैं। So don't rely on others ways as well कि लाइक आप किसी और पे भी नहीं भरोसा कर सकते हो ना कि अगर उसका उस तरह से चल गया, जैसे हम कहते हैं उसका उस तरह से सर गया तो मेरा नहीं सरेगा, तो इसमें भी नहीं हमें जाना होता। बट प्लीज अभी अभी के लिए don't confuse yourself.
मैम टेस्ट की
बाकी ये है कि I let me check the difference between compound and uh, phrasal preposition, but I don't think so कि it will come in the test, but I will look at this for you.
ma'am test में नहीं आएगा।
Uh, uh, till I uh, find that answer, do you have any other question? Like किसी को भी कोई भी और सवाल हो, just ask this.
Ma'am मेरे प्रेपोजिशनल फ्रेजेस के हवाले से ही क्वेश्चंस हैं।
पूछो बच्चे।
मैम मैम देखें, अब हमारे पास सेंटेंस आता है, डाइट के साथ हम ऑफ भी लगाते हैं, डाइट के साथ हम फ्रॉम भी लगाते हैं, डाइट के साथ हम बाय भी लगाते हैं। ये तीन प्रेपोजिशन डाइट के साथ लगती हैं। अगर हम मतलब जैसे हम ये कहें कि हमारे पास बहुत सारी प्रेपोजिशंस हैं और हम याद करके जा रहे हैं, लेकिन जब हम डाइट की बात करते हैं तो डाइट में तीनों प्रेपोजिशंस आ रही हैं। लाइक जैसे डाइट डाइट ऑफ थ्रस्ट, अब यहाँ पे सेंटेंस है the he died of thirst in the desert, ठीक है, लेकिन नेक्स्ट सेंटेंस आ रहा है he died from smoking. तो मैम मुझे मतलब अगर टेस्ट में आ जाता है तो मुझे ये बात समझ नहीं आ रही कि हम डाइट ऑफ लगाएंगे कि डाइट फ्रॉम लगाएंगे, क्योंकि मर तो वो दोनों सूरतों में रहा है, यानी कि वो स्मोकिंग से भी मर रहा है, वो मतलब प्यास से भी मर रहा है, कि बात तो मरने की हो रही है, लेकिन किसी में हम ऑफ लगा रहे हैं, किसी के किसी में हम फ्रॉम लगा रहे हैं।
That's uh, that's the genuine question, I guess. Uh, it's uh, I guess similar to like to and for. अब देखो टू और फॉर भी हम दोनों में पर्पस ही शो कर रहे थे, बट उसमें स्लाइट डिफरेंस था।
यस मैम।
तो I guess died के साथ भी ना there there must be a slight difference, तभी died of thirst, from smoking और बाय, uh, हम कहते हैं बाय
वो मैम वो तो मतलब एक,
बाय अर्थक्वेक, या फिर हम इस तरह से हम उसके साथ यूज करते हैं।
यस मैम, जैसे कि होता है कि एक ईडियम भी आता है इंग्लिश में, he died by inches, यानी कि वो सदमा खा के मर गया। मतलब यहाँ पे उसकी कॉन्टेक्चुअल मीनिंग ही चेंज हो जाती है जब हम बाय लगाते हैं उसके साथ। तो वो कह रहा है कि वो सदमे से मर गया, मरा तो है लेकिन वो सदमे से मरा है। लेकिन ऊपर वाले दो में हम ये बता रहे हैं कि वो किसी बीमारी से मरा है या तो वो अपनी किसी बुरी आदत की वजह से मरा है।
Breakthrough thirty four.
Are you listening?
Yes ma'am.
Sorry. अच्छा, मैं ये बता रही थी कि जो died from, died in, died of जो होता है ना, इसमें जो थोड़ा सा डिफरेंस ये होता है कि एक ये क्या है कि हमें होता है कि हमें उसका स्पेसिफिक रीजन पता हो, जैसे वो पर्टिकुलरिटी वाली बात नहीं होती कि लाइक जैसे हम एट में कह रहे थे कि पर्टिकुलर हमें स्पेस पता हो।
Yes ma'am. Yes ma'am.
और एक होता है कि लाइक मतलब एक थोड़ा सा जनरल उसमें आ जाता है। Let me just give you examples.
Yes ma'am.
तब तक अगर किसी और का सवाल है तो जस्ट आस्क या फिर write down in the chat box.
Ma'am और जब मैंने इस चीज को पढ़ा था तो वहां पे ये कह रहा था कि अगर हम ऑफ की बात कर रहे हैं तो हम डायरेक्ट कॉज की बात कर रहे हैं, अगर हम फ्रॉम की बात कर रहे हैं तो हम इनडायरेक्ट कॉज की बात कर रहे हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल।
तो मैम डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कॉज का मुझे ये बात मतलब ये डिफरेंस समझ नहीं आ रहा कि मतलब स्मोकिंग डायरेक्ट कॉज है या फिर वो जो भूख से मरा है या फिर प्यास से मरा है वो डायरेक्ट कॉज है।
देखो, स्मोकिंग इनडायरेक्ट कॉज है। अब देखो, स्मोक करने से एकदम नहीं इंसान मर जाता, it takes time. Smoke से क्या है, इनडायरेक्ट कॉज है स्मोकिंग। आप सिगरेट पियोगे आप नहीं मर जाओगे, cigarette is not a poison, ठीक है। अब क्या है, सिगरेट आप पियोगे आपके जो है ना वो किडनी से इफेक्ट होंगे, आपका लंग्स खत्म हो जाएंगे, आपके लंग्स का कैंसर हो जाएगा।
यस
So it's an indirect cause. देखो क्या है इनडायरेक्ट कॉज, क्या है कि स्मोकिंग ने आपके जिस्म में लाइक बहुत सारी मतलब बीमारियां हुई, और जब आपका इम्यून सिस्टम फेल हो गया उन सब चीज़ों से फाइट करने से, you didn't you didn't get the treatment and all that, then you died.
यस
But thirst मतलब प्यास, भूख प्यास, it's like a direct reason. आप डायरेक्ट खाना पीना छोड़ दोगे, you just आप आप डायरेक्ट मर रहे हो, ठीक है।
यानी कि जो चीज प्रोसेस में आ रही है, अगर हम बात प्रोसेस की करेंगे कि हम प्रोसेस के बाद मर रहे हैं तो हम उसके साथ फ्रॉम लगाएंगे, लेकिन एट the spot हम किसी चीज से मर रहे हैं तो हम उसके साथ ऑफ लगाएंगे।
Yeah we can say this, but again वही डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वाली बात है कि खाना पीना is the direct reason, but smoking is an indirect reason ना, कि लाइक it takes time, और लाइक टाइम को भी अगर हम ना देखें तो मतलब uh, वो बहुत सारी चीजें मतलब वो खराबियां पैदा करता है।
Okay ma'am.
फिर वो लोग ये कहेंगे कि वो लंग कैंसर से मरा या उसके किडनीज फेल हो गए थे वो इसलिए मरा।
कोई ये नहीं, और बाद में पता चलेगा ना कि वो बंदा स्मोकिंग करता था या नहीं करता था।
Yes,
मतलब it's like पहले तो आप पहला क्या सुनोगे कि he died of lung cancer, वो लंग कैंसर की वजह से मर गया या वो इस चीज से मर गया, बट उसका कॉज क्या बनी, उसका कॉज क्या बनी, उसका कॉज ये बनी कि मतलब he was smoking.
okay ma'am.
समझ में आया?
Yes ma'am, yes ma'am, clear है।
चलें, मुझे एग्जाम्पल नहीं ढूंढनी पड़ी।
Thank you.
और किसी का कोई कुछ सवाल,
तो मैम मैम तो डायरेक्ट के साथ ऑफ लगेगा, फ्रॉम लगेगा?
किसी का कोई सवाल है तो कह रहे हैं आप?
मैम, डायरेक्ट के साथ ऑफ लगेगा या फ्रॉम लगेगा?
डायरेक्ट के साथ ऑफ लगता है और इनडायरेक्ट के साथ फ्रॉम लगता है। Am I right Qurratulain, you are asking that ना? मैं सही बोल रही हूँ ना?
Yes ma'am, direct. Yes ma'am, direct के साथ ऑफ और इनडायरेक्ट के साथ फ्रॉम।
या और किसी को कोई सवाल है?
यस मैम, चैट में एक क्वेश्चन आ रहा है कि एग्री के साथ हम तीन प्रपोजिशंस लगाते हैं, agree upon, agree with and agree to. ये पूछना चाह रही हैं।
हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल तीन लगाते हैं। आगे। हेलो, मेरी आवाज आ रही है?
तो मैम वो ये पूछना चाह रही हैं कि हम एग्री टू कब लगाते हैं, एग्री विथ कब लगाते हैं और एग्री अपॉन कब लगाते हैं। अगर हमारे पास किसी सेंटेंस में ये तीनों आ जाती हैं तो हम कैसे मतलब उनको यूज करें?
ठीक है, let me show the screen. अच्छा, इसमें आ, हम एग्री विद समवन और समथिंग, मतलब हम जैसे कहते हैं ना कि I agree, I I agree with Qurratulain कि ये सही कह रही है, तो I am agreeing with you, मतलब हम किसी समवन, हम किसी इंसान, मतलब किसी से या किसी चीज से एग्री करते हैं।
तो अगर हम लाइक किसी कॉन्सेप्ट से, मतलब किसी की ओपिनियन को, किसी की बात को, आ, किसी के आ, मतलब आइडिया को, या कोई हमें जैसे कोई जवाब देते हैं ना किसी सवाल को, तो हम कहते हैं कि हाँ मैं इससे एग्री करता हूँ, ये सही कह रही है। सो, अगर if that's the case तो हम यूज करते हैं एग्री, ठीक है, एग्री विद, सॉरी, फिर हम उस चीज के साथ एग्री विद यूज करते हैं। जैसे यहाँ पे एग्जांपल भी दी गई है कि I don't agree with the way they run this office, मतलब मुझे उनका तरीका नहीं समझ में आ, मतलब मैं उनके जिस तरीके से वो ऑफिस चला रहे हैं ना, I don't agree with that. She agreed with the idea to rehome the dogs. She agreed with the government's new measures, like measures like policies and all that. अब agree on जो होता है ना, agree on like किसी भी टॉपिक या किसी भी subject के, सही है। जैसे Jim and Hilda agreed on where to eat, मतलब उन दोनों ने मतलब उन दोनों ने एग्री कर लिया कि कहाँ खाना खाना है, ठीक है। The drivers agreed on the best route to Belgium. So अगर आप इन दोनों का अगर मेजर डिफरेंस देखो ना, तो मेजर ये है कि एग्री विद मतलब हम किसी के आइडियाज पे, किसी के वेज पे, मतलब हम इस तरह की चीज़ों पे जा रहे होते हैं कि हम किसी इंसान के साथ एग्री करते हैं कि हाँ वो सही कह रहा है, वो सही बता रहा है, उसकी पॉलिसीज ठीक हैं, the way they are doing things I agree with that, like the way they are teaching, the way they are learning, anything, like we are like agree with someone and something. और जब एग्री ऑन होता है, हम एग्री ऑन मतलब ऑन जैसे वो खाना खाने पे, मतलब वो जगह पे, प्लेस, सही है, it's a subject ना, प्लेस मतलब एक जगह पे एग्री हो रहे हैं। अगर आप उर्दू में भी साउंड इसका उर्दू में भी मतलब निकाले ना, तो उर्दू में अगर हम एग्री विद का निकालते हैं ना कि हम उसका करते आता है कि जैसे मैं इसके साथ एग्री करती हूँ कि ये सही कह रही है, मैं उनके तरीकों के साथ ना मैं मैं एग्री हूँ कि वो सही कर रही है कर रही हैं, मैं उनके तरीकों के साथ एग्री करती हूँ, मैं उनकी पॉलिसीज के साथ एग्री करती हूँ, वो सही बोल रही है, मतलब ये सब चीज़ें। ऑन मतलब हम पे का वर्ड लेकर आते हैं वहाँ पे उर्दू में भी, हम एग्री हो गए कि कहाँ पे खाना खाना है, कहाँ पे खाना खाना है, हम आ, हम एग्री हो गए कि किस रूट से जाना है, ठीक है। ऑन का मतलब अगेन वही जो हम उर्दू में अगर उसको वो करें, बट ऑन का मतलब है कि हम किसी भी टॉपिक, किसी भी subject के ऊपर, जैसे कौन सा रूट लेना है, कौन सा कहाँ खाना खाना है, लाइक इस तरह की चीज़ों पे जो है ना हम जो है ना वो एग्री करते हैं। उसके बाद हमारे पास आ जाता है एग्री टू। एग्री टू तो मतलब किसी भी एक्शन के ऊपर या फिर कंक्लूजन के ऊपर। अब जैसे cutting my hair it is an action, जैसे I agree to cutting my hair, I agree to cook, cook is an action. The police did not did not agree to higher tax, सही है। She agreed to pay a cut. और कुछ दफ़ा एग्री जो है वो प्रीपोजिशन के बगैर भी यूज होता है, जैसे he agreed it is too late to eat more pizza, या I agree that the cows in the field are getting for opinions और पॉइंट्स। सो इसमें कोई क्वेश्चन है आपको स्टिल जिससे सवाल? Do you have any question?
Yes ma'am.
Hello
Ma'am मैं सुन, आपको आवाज आ रही है मैम?
जी जी बोलिए। जी आ रही आ रही।
अब देख, यहाँ पे चार सेंटेंसेस हैं और चारों में ही ब्रेक है, यानी कि कोई सेकंड फॉर्म में, कोई फर्स्ट फॉर्म में, लेकिन है चारों ही ब्रेक में। लेकिन उनके साथ पहले वाले सेंटेंस के साथ अवे लग रहा है, दूसरे वाले के साथ डाउन लग रहा है, तीसरे वाले के साथ आउट लग रहा है और चौथे वाले के साथ थ्रू लग रहा है। अब यहाँ पे लिखा हुआ है he decided to break.
Can you show that sentences on the screen? Can you share your screen?
Ma'am एक मिनट मैं शेयर करती हूँ।
Uh, मैंने अलाउ किया है यहाँ से।
Okay ma'am. Ma'am देखिए आप।
सॉरी uh, आपको कैमरा खोलने में मुश्किल हुई। But just show me the book. You can use the back camera as well. पहले क्लोज करो स्क्रीन शेयर को बंद करके एक दफ़ा बुक के ऊपर रख के then switch on your camera. Again आपका फ्रंट कैमरा ऑन है, I guess आपकी छत वगैरह नजर आ रही है, सो जस्ट क्लोज that. अच्छा भाई, uh, और किसी को कोई सवाल जब तक वो अपनी स्क्रीन शेयर करती हैं? आप लोग कोई क्वेश्चन? जी सुहेल, जी सुहेल आप अपना अनम्यूट करके आप अपना क्वेश्चन पूछें।
मैम स्क्रीन नजर आ रही है?
जी जी हम आप स्क्रीन देख सकते हैं।
मैम देखें, अब जो पहला सेंटेंस है उसमें ब्रेक अवे आ रहा है, जो दूसरा सेंटेंस है वहां पे डाउन आ रहा है, चौथे सेंटेंस में आउट आ रहा है और पांचवें सेंटेंस में थ्रू आ रहा है।
Let me read, बाकी सब भी भाई पढ़ें so that we all can help Qurratulain. इसमें ना मीनिंग का डिफरेंस है बच्चे। अब देखो uh, पहला जो है ना,
Yes ma'am.
ये he decided to break away from the party and seek re-election as an independent. अब वो Party से उसने डिसाइड किया कि उसको पार्टी से आ, मतलब हट जाना चाहिए या पार्टी से कट जाना चाहिए, पार्टी छोड़ देनी चाहिए और उसको री इलेक्शन करवाना चाहिए ताकि वो एक इंडिपेंडेंट पार्टी जो है ना, इंडिपेंडेंट अपनी जो हुकूमत बनाए, अपनी पार्टी बनाए, एनीथिंग।
Yes ma'am.
ठीक है। अब अवे की यहाँ पे ब्रेक अवे का मतलब होता है किसी चीज से निकल जाना, किसी चीज से आ, मतलब हट जाना, कट जाना। ब्रेक अवे की ये मीनिंग।
अब
पहले मैं आपको सिर्फ ब्रेक अवे, ब्रेक थ्रू वगैरह की मीनिंग बताती हूँ उर्दू में। ब्रेक अवे की मीनिंग को कहते हैं, और ब्रेक डाउन की जो बात होती है ना, जैसे आ, किसी चीज का खत्म हो जाना, आ, आ, मतलब आ, हम कहते हैं ना कि ब्रेक डाउन, ब्रेक डाउन मतलब किसी चीज का मतलब कि खत्म हो जाना, आ, या अचानक से खत्म हो जाना, मीनिंग में ब्रेक डाउन होता है।
okay ma'am. Yes ma'am.
ब्रेक आउट का मतलब होता है किसी चीज का फैल जाना।
Ma'am
जैसे कोविड फैल गया था ना, तो यहाँ पे है ना, प्लेग is a disease.
yes ma'am.
जैसे हमारे पास Virus आया ना, प्लेग भी एक जमाने में it was like ऐसा, ये कोविड की तरह का एक वायरस था जो कि जो कि वो कहते हैं ना, जैसे अब कोविड हर किसी को लग और लोग मर रहे थे, that was plague, उस डिजीज का नाम है।
Yes ma'am. Wide spread,
सो ब्रेकआउट का मतलब होता है फैल जाना, मतलब अंधाधुंध जैसी चीजें फैल जाती है ना, जैसे कोविड एकदम फैल गया था, सो that उसकी मीनिंग होती है ब्रेक ब्रेकआउट की। ब्रेक थ्रू होता है मतलब किसी चीज से निकल जाना, जैसे ना break through the like cage, पिंजरा तोड़ के निकलना।
जैसे कि इन्फेक्शियस डिजीज हो गई।
अभी आपने देखा वुमेन्स डे पे, अभी जब हमारे पास एट मार्च को वुमेन्स डे था, उसमें जो हमारी थीम थी ना, वो break through the gender bias.
Yes
मतलब ये जो हमारे, वो क्या कह रहे थे कि जो आपके जहन में, जो हमारे माशरे में ये जो जेंडर के वो बने हुए ना कि रूल्स, ये पिंजरे जो हमने बनाए हुए, जो जंजीरें हमने बनाई हुई, like just break through from that.
मतलब ब्रेक थ्रू का मैम दोबारा बताइएगा।
उसके बाद आपके पास आता है कि आ, उसके बाद तो I guess bring down का आता है, सही है।
Break through
तो इसीलिए यहाँ पे जो पहली पहला जो सेंटेंस है ना, अगर आप उसका मतलब समझें कि he decided to break dash from the party and seek re election as an independent.
ma'am, break.
तो आप जब टेस्ट करोगे you will go and see the meaning of the sentence.
Okay.
अब देखो, आप खुद सोचो कि अब इसमें ब्रेक विद तो नहीं आ सकता, ब्रेक अवे ही आएगा, क्योंकि वो पार्टी से निकला है, उसने पार्टी से कट ऑफ हुआ है, ठीक है। ब्रेकअप जो होता है वो और सेंस में यूज होता है। तो ब्रेकअप जैसे किसी चीज से आ, मतलब दो लोगों के बीच में ब्रेकअप हो जाना, that is in that sense. तो ब्रेक अवे मतलब किसी चीज से निकलना। वो पार्टी पार्टी किसी वो एक स्पेसिफिक पार्टी के बंदे के साथ नहीं बता रहा कि उसका उसके साथ ब्रेकअप हुआ, वो ये बता रहे वो पूरी पार्टी से ब्रेक अवे हुआ, मतलब उसने उस पूरी पार्टी से कटा है। That why that's why वो यूज कर रहा है वहां पे ब्रेक अवे। और जो दूसरा है ना कि break down of law and order, तो मतलब वहां पे जैसे पाकिस्तान में there is a complete break down, हम किसी भी Law को कोई फॉलो नहीं करा, सारी करप्शन है, we like common people भी लाइक एक आम सा बंदा भी किसी कानून को जो है ना फॉलो नहीं करा, so that is break down.
Yes ma'am. Okay
Break off का मतलब होता है किसी चीज से उतरना। बट अभी आप ये देखें कि यहाँ पे कोई ब्रेक ऑफ के लिए उसके साथ कोई चीज होना चाहिए था। जैसे हम कहते हैं कि फॉर एग्जांपल कि the flower break off from the flask, या मतलब किसी भी चीज के ऊपर से अगर वो उतर के गिरता uh, जैसे uh, तो हम उसको मतलब कि बोलते हैं break off. But here break down का मतलब है कि like no one is following, उस पर काम नहीं हो रहा, या मतलब uh, वो चीज बिल्कुल खत्म है उस जगह पे। और प्लेग का ब्रेक ब्रेक आउट होना, लाइक बहुत अंधाधुंध तरीके से फैल जाना चीजों का। और break through like there has been an exciting new technological breakthrough. कि अब टेक्नोलॉजी में इतनी ज्यादा एडवांसमेंट आ गई है, so there is a breakthrough ना, अभी वो चीज फैल रही है। लाइक वो जो एक एक हमारे पास कॉन्सेप्ट था कोविड
मैम उभर के सामने आ रही है, हम कह सकते हैं इस चीज को उभर के साथ।
भी आई है, we now learn to multiple technologies, क्योंकि ये हमारे वक्त की नीड है। अब हमें इस पिंजरे से निकलना होगा कि uh, वो जो हम पेपर पेंसिल लाइक इससे अभी निकलना पड़ेगा, अदरवाइज we can't survive. आपको समझ?
मैम ब्रेक थ्रू का समझ नहीं आ रहा।
मैम?
देखो, ब्रेक थ्रू the bias मतलब
Yes ma'am.
Break through आप यूं समझ लो कि लाइक हम किसी कॉन्सेप्ट की बात कर रहे होते हैं।
मतलब उस कॉन्सेप्ट को हम, उस कॉन्सेप्ट से हम निकल आए, यानी कि हम उस कॉन्सेप्ट को छोड़।
हाँ, या आप निकल, मतलब it's both in positive and negative. जैसे break through the bias, जैसे अभी इसका वुमेन्स डे का वो था लोगो, वो हैशटैग चल रहा था ब्रेक थ्रू the बायस, मतलब इन बायसेस से आप बाहर निकल आए, तो मतलब पिंजरे से बाहर, जैसे आ, आ, मतलब पिंजरे से बाहर निकल आए, जंजीरें तोड़ के बाहर निकल आए, इट्स एक इस सेंस में।
Okay ma'am.
अब जैसे इस सेंस में एक पॉजिटिवली आपके सेंटेंस में it's it's like a positively कि एक टेक्नोलॉजी का ब्रेक थ्रू है कि अब जो टेक्नोलॉजी एडवांस, अब जैसे ब्रेकआउट है ना, it was like similar, उसमें जो है ना ब्रेक थ्रू भी है, बट ब्रेकआउट का मतलब सिंपल ये होता है कि लाइक किसी चीज का तेजी से फैल जाना, पर ब्रेक थ्रू का जो हमारे पास आ, मकसद आएगा वो आएगा कि आ, किसी चीज से बाहर निकलना या किसी चीज में मतलब हमारी एडवांसमेंट होना।
Yes ma'am.
समझ में आया?
Yes ma'am, आ गया। अब मैम आगे एक और एक दो सेंटेंसेस मैं और शेयर कर रही हूँ। मैम देखिए आ रहा है, यहाँ पे नीचे है लिखा हुआ है थ्री मिनट्स।
बहुत छोटी स्क्रीन है, मतलब पढ़ नहीं सकते। ये नजर आ रहा है कि एक कॉपी खुली है, उसके अंदर सवाल है। हाँ अब है।
मैम जूम तो हो रहा है, स्क्रीन जूम तो।
अब कौन से वाला क्वेश्चन है?
मैम नीचे वाला क्वेश्चन है three minutes could bring about this transformation, पहला सवाल ये है।
हम्म।
दूसरा सवाल है I think we are agreed on the main points, does anyone want to bring up with anything further, bring up anything further. मैं चैट में लिख दूं?
मुझे समझ में आ गया। अच्छा, ये ब्रिंग अप का एक मतलब होता है कि किसी चीज का आना। प्लीज स्क्रीन जूम ही रहने दो, फिर से छोटी कर दी।
अच्छा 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 ठीक है
जूम कर दो थोड़ी सी स्क्रीन, जैसे पहले की थी। अब मुझे ऊपर वाले क्वेश्चंस नजर नहीं आ रहे। चलो थ्री मिनट वाला नजर आ रहा है, पहले इसको डिस्कस कर लेते हैं, फिर आप ऊपर वाला कर लेना।
मैम। पहले आप इस वाले क्वेश्चन इस, इस, इस क्वेश्चन को देख लें क्या है
जैसी थी ना बस वैसे रहा, बस ऐसे रहने तो पहले ये वाला थ्री वाला डिस्कस कर लेते हैं।
ये।
अब क्या है, three minutes could bring this transformation, three minutes could bring about this transformation.
yes ma'am ठीक है, okay.
Bring about का आपने पढ़ा है ना, हमने क्लास में डिस्कस किया है अबाउट।
मैम I think किया है
अगर हमने नहीं भी डिस्कस किया या किया भी है तो अबाउट का मतलब होता है कि लाइक हम जो है a kind of relationship use करते हैं कि this is about to change, कि ये बस अभी हो। एक होता है हम रिलेशनशिप शो करते हैं, एक हम कहते हैं कि हम उसकी प्रोबेबिलिटी शो करते हैं या हम उसका मतलब हम एक्सटीमेशन बता रहे होते हैं कि ये चीज़ अभी होने वाली है या नहीं होने वाली। मतलब इसे जैसे हम कहते हैं it is about to change, मतलब ये बस अभी बदलने वाला है। I was about to get ready, मैं बस अभी तैयार होने ही जा रही थी। एक हम अबाउट इसलिए यूज करते हैं। एक अबाउट हम जो है ना वो आ, हम रिलेशनशिप उस उसमें भी सेंस में यूज करते हैं। अब यहाँ पे जो यूज हुआ है ना, three minutes could bring about this transformation, इसमें फिर अगेन वो वही जो है ना हम यूज हम समझ सकते हैं कि इसमें अगेन वही टाइम की जो है ना एक्सटीमेशन जैसा बताया गया। जैसे मैंने कहा ना I am about to get ready यार, uh, या फिर हम जैसे अगर कोई हमें कहे कि तुमने अभी तक ये नहीं किया तो हम बोलते हैं नहीं नहीं I am I was about to do this, बस मैं ये कर रही थी, मैं बस अभी करने ही वाली थी। तो this is in this sense कि three minutes could bring about this transformation.
कि मतलब वो चीज हुई नहीं है, होने वाली है। कि मतलब वो चीज हुई नहीं है लेकिन होने वाली है।
क्या कह रहे हो बच्चे?
मैं ये कह रही हूँ मैम, इसका मतलब यही हुआ ना कि वो चीज हुई नहीं है, लेकिन अगर हम ये चीज करें तो वो हो जाएगी या होने वाली होगी। मैम आवाज आ रही है?
मुझे मुझे आपकी आ रही है, आपको मेरी आ रही है?
यस मैम, आ रही है आवाज।
मैं ये कह रही हूँ कि हाँ बिल्कुल आप सही कह रही हो, वो चीज हुई नहीं होगी, मतलब वो पहले से मौजूद नहीं होगी। एक अबाउट जो हम यूज करते हैं ना वो हम बताते हैं कि हाँ बस होने वाली है या हो जाएगी। जैसे यहाँ पे भी यूज हुआ है, जैसे मैंने भी आपको एग्जांपल दिया था, this is about to do, I am about to do this.
Okay ma'am.
अब आप मुझे ऊपर वाला सेंटेंस शो करवाओ।
मैम अब नेक्स्ट ऊपर वाला सेंटेंस हो रहा है शो,
हाँ अब ये है कि I think we, अब यहाँ पे क्या यूज है, ब्रिंग अप। ब्रिंग अप का uh, भी वही मतलब के uh, होता है कि लाइक जैसे हम कहते हैं ना कि uh, एक मिनट में ये सेंटेंस के साथ पहले आपको समझाऊं। I think we are agreed on the main points, does anyone want to bring up anything further? कि क्या कोई और मतलब पॉइंट लेना uh, चाहता है? जैसे मैं uh, जैसे अगर मैं आपको सिंपली बोलूं कि in next class please bring up some questions for me, मेरे लिए कुछ सवाल लेकर आना।
मतलब वो आना की meaning.
Bring up water for me, मेरे लिए पानी लेके आना।
ओके
ठीक है, और कोई क्वेश्चन?
मैम, फिलहाल तो यही थी।
किसी और का कोई क्वेश्चन है?
No ma'am, anything clear.
अच्छा चलें, ठीक है। So it got much time, we हमने थोड़ा क्वेश्चन आंसर्स में डिस्कस करने में टाइम लगाया, but I guess it's good कि शायद हमारी काफ़ी कन्फ्यूजन्स जो है वो दूर हुई। बाकी नेक्स्ट क्लास में we will try our level best कि हम थर्ड मई से पहले हमारे जो थोड़े बहुत टॉपिक्स रहते हैं uh, उसको हम जो है ना कवर करें। बाकी मैं आपको कुछ लिंक्स वगैरह भेज दूंगी so that you can read by yourself as well. ठीक है,
Okay ma'am, okay ma'am.
ठीक है, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफ़िज़।